खबर Jaipur से, जहां 15 RAS अधिकारी प्रमोट होकर IAS बनेंगे और मार्च तक ये पूरी प्रमोशन प्रक्रिया पूरी होगी। और राज्य सरकार केंद्रीय कार्मिक मंत्रालय को प्रस्ताव भेजने वाली है। 2019 के प्रमोशन कोटे की वैकेंसी जारी करने के लिए प्रस्ताव भेजा जाएगा। इसके बाद शुरू की जाएगी RAS के ACR मांगने की प्रक्रिया और ACR check के बाद कार्मिक विभाग बोर्ड करवाएगा, जिसमें उन्हें RAS से IAS में प्रमोट करने का फैसला होगा। RAS अधिकारी प्रमोट होकर IAS बनेंगे। राज्य सरकार को प्रस्ताव भेजा जाएगा और मार्च तक ये पूरी प्रमोशन की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। राज्य सरकार केंद्रीय कार्मिक मंत्रालय को प्रस्ताव भेजेगी और 2019 के प्रमोशन कोटे की वैकेंसी जारी करने के लिए ये प्रस्ताव भेजा जाएगा और इसके बाद RAS के ACR मांगने की प्रक्रिया शुरू होगी। 15 RAS अधिकारी प्रमोट होकर IAS बनेंगे। मार्च तक ये प्रमोशन की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। राज्य सरकार केंद्रीय कार्मिक मंत्रालय को प्रस्ताव भेजेगी और 15 RAS अधिकारी प्रमोट होकर IAS बनेंगे। 2019 के प्रमोशन कोटे की वैकेंसी के बाद प्रस्ताव भेजा जाएगा और इसके बाद RAS के ACR मांगने की प्रक्रिया शुरू होगी। और इसी खबर पर अधिक अपडेट के लिए हमारे संवाददाता दिनेश कसाना फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। जी दिनेश, बताएं कि कब से ये प्रक्रिया शुरू होने वाली है?
5-7 घंटे रुकना। हैं?
जी दिनेश, ये बताएं कि कब से ये प्रक्रिया शुरू होगी? 15 RAS अधिकारी प्रमोट होकर IAS बनेंगे, प्रक्रिया पूरी मार्च में होगी, कब से ये शुरू होगी?
देखिए मनीषा, अभी सरकार की ओर से जो RAS अधिकारी हैं उनका IAS में प्रमोशन होना है।
जी
कुल 16 RAS अधिकारी हैं जो IAS में प्रमोट होंगे। उसके लिए राज्य सरकार की ओर से कमेटी गठित कर उसकी प्रक्रिया शुरू की जाएगी।
जी
अभी मार्च के महीने में इसकी पूरी प्रक्रिया होनी है, जिसको लेकर CS के स्तर पर पूरी स्क्रीनिंग होगी और उसके बाद जो इनका रिकॉर्ड है CS उसको मंगवाई गई है, उसके बाद इनके प्रमोशन की प्रक्रिया शुरू होगी।
जी दिनेश, तमाम जानकारी के लिए आपका धन्यवाद। आपको बता दें 15 RAS अधिकारी प्रमोट होकर IAS बनेंगे और मार्च तक ये पूरी प्रक्रिया कंप्लीट होगी।